ठीक है, तो हम लोग क्या डिस्कस कर रहे थे यहाँ पे कि जो ब्रेन का जो ग्रे मैटर होता है, बाहर वाला जो पार्ट होता है, ये काम का होता है। अच्छा, आप लोगों ने कभी टर्म यहाँ पे न्यूक्लियो गैंग्लियन सुना है? है इवोल्यूशन के दौरान मैंने बोला था कि हमारी बॉडी के अंदर जितने भी जो सेंसरी और मोटर जो न्यूरॉन होते हैं उनके प्रोसेसिंग के लिए यहाँ पे न्यूरॉन्स का एक ग्रुप बन जाता है, है ना, जिनको हम क्या बोलते हैं, गैंग्लियन। एंड फिर गैंग्लियन का भी जो ग्रुप बनता है उसके लिए हम शब्द यूज़ करते हैं न्यूक्लियाई। क्या टर्म यूज़ करते हैं? न्यूक्लियाई। तो यानी ब्रेन का जो इंपॉर्टेंट पार्ट है या जो ब्रेन की जो प्रोसेसिंग के लिए जो रेस्पॉन्सिबल न्यूक्लियाई है वो कहाँ प्रेजेंट होने चाहिए, ग्रे मैटर में कि वाइट मैटर में? है, ग्रे मैटर में प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ पे कॉर्टेक्स वाला जो पार्ट है ये काम का है और इसके अंदर यहाँ पे प्रेजेंट होंगे क्या, न्यूक्लियाई। और यहाँ पे टोटल इसमें थ्री सिक्स लेयर भी होती है, बट वो मत पढ़ो, काम की नहीं है, ठीक है। तो ये तो हमने क्या लिया, इसका ट्रांसवर्स सेक्शन लिया ब्रेन का। अभी काम करते हैं, ब्रेन को हम स्टडी कैसे कर रहे हैं, एंटीरियर टू पोस्टीरियर की तरफ स्टडी कर रहे हैं इस डायरेक्शन के अंदर। अभी काम करते हैं, ब्रेन का हम लोग लेते हैं कौन सा, एल एस, लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन। तो यहाँ पे एल एस ऑफ ब्रेन, तो ब्रेन का एल एस लेने पर ये डायग्राम अब आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा। तो बताइए ये वाला पोर्शन कौन सा हो जाएगा, ये तो हो जाएगा cerebrum. और ये वाला पार्ट पार्ट कौन सा है, दिस इज डाइएनसेफेलॉन, डाइएनसेफेलॉन। और ये पार्ट कौन सा है, दिस इज cerebrum. और ये वाला कौन सा है, दिस इज पोन्स। एंड ये क्या हो जाएगा, मेडुला ऑब्लिगेटा। एंड ये वाला पार्ट हो जाएगा यहाँ पे सेरेबेलम। पर अगर ध्यान से देखिए तो मैंने यहाँ पे मिड ब्रेन बनाया भी नहीं है, है ना, क्योंकि हमने डिस्कस किया था मिड ब्रेन ब्रेन का सबसे छोटा पार्ट होता है और वो एक्चुअली फोर ब्रेन और मिड हाइंड ब्रेन के बीच में क्या हो जाता है, सैंडविच हो जाता है। तो ये इतना छोटा पोर्शन एग्जैक्टली आपको यहाँ दिखाई देगा, तो इस जगह पे दिखाई देगा कौन सा, मिड ब्रेन। कोई परेशानी इसमें नहीं? अच्छा, अब चलो cerebrum को ध्यान से देखिए। तो आप लोगों ने बोन्स पढ़ी थी, है ना, तो ये वाली बोन कौन सी होती है जो हमारा फोरहेड बनाता है, फ्रंटल। एग्जैक्टली इसके नीचे जो ब्रेन का लोब प्रेजेंट होगा उसको बोला क्या जाएगा, फ्रंटल लोब। या फिर ऐसा बोल दो कि फ्रंटल लोब के आगे जो बोन्स प्रेजेंट होती है उसको बोलते क्या है, फ्रंटल, है ना। ऊपर की तरफ क्या होती है, पैराइटल होती है। पीछे की तरफ क्या होता है, ऑक्सीपिटल होता है। एंड साइड में क्या होता है, टेम्पोरल होता है। तो एग्जैक्टली आपको cerebrum के अंदर ऐसे पार्टीशन देखने को मिलेंगी, है ना। ये वाला देखो, सबसे आगे वाला जो पार्ट है ये क्या बना रहा है इसका, ये बना रहा है इसका फ्रंटल। फिर ये वाला पार्ट कौन सा होगा, दिस इज पेराइटल, एंड फिर ये वाला पार्ट कौन सा हो जाएगा? दिस इज ऑसीपिटल हो जाएगा। एंड ये साइड वाला पार्ट कौन सा हो जाएगा? दिस इज टेम्पोरल। ये क्या हो जाएगा? टेम्पोरल। तो आपको नहीं लग रहा है कि इसके अंदर बीच में कुछ तो पार्टीशन करने के लिए है, है ना? एक जहाँ पे आपने देखा है घरों में जहाँ टाइल्स लगती है ना, तो जो दो टाइल जहाँ पे चिपकती है तो उनके बीच में डिप्रेशन या गैप नहीं रह जाता है। एग्जैक्टली यहाँ पे इनके बीच में भी आपको गैप देखने को मिलेगा। कैसे? ये फ्रंटल और पैराइटल के बीच में देखिए आपको इस तरह से गैप देखने को मिल रहा है, है ना? और इसको बोलते क्या है? दिस इज सेंट्रल सल्कस। क्या बोला जाएगा? सेंट्रल सल्कस। और ये पैराइटल और ऑसिपिटल लोब को सेपरेट कर रहा है, तो इस वाले को बोला जाएगा क्या? Parieto occipital sulcus, parieto occipital sulcus, ठीक है। एंड ये वाला सल्कस कौन सा है? क्योंकि ये टेम्पोरल लोब को सेपरेट कर रहा है तो इसको सिंपली क्या बोला जाएगा? है टेम्पोरल सल्कस, या फिर इसको बोलते हैं सिल्वियन सल्कस। टेम्पोरल सल्कस, या फिर इसको और बोला जाता है क्या? सिल्वियन। ये शब्द आगे वापस आएगा। तो सिल्वियन ये क्या है? फिलहाल सल्कस है जो एक्चुअल में टेम्पोरल लोब को सेपरेट करने का काम कर रहा है। यहाँ तक किसी को प्रॉब्लम नहीं? अच्छा, फिर ब्रेन के अंदर आपने इस तरह से ये बहुत सारी देखी होंगी। ये डायग्राम में क्या बना रही हूँ? ये क्या बना रही हूँ मैं? सल्काई और गायराई बना रही हूँ। और सल्काई और गायराई का काम क्या होता है? कॉमन सेंस की बात है, सरफेस एरिया इंक्रीज करना, ठीक है। अब ब्रेन के अंदर बेटा cerebrum के अंदर हर एक पार्ट जो होता है वो अपना एक पर्टिकुलर फंक्शन परफॉर्म करता है। ऐसा मिक्स, मिक्स एंड मैच नहीं होगा कि लाइक कोई भी एक पार्ट सारे फंक्शन ऐसा परफॉर्म नहीं करता है। ब्रेन के अंदर हर फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए एक पर्टिकुलर एरिया जो होता है फिक्स्ड होता है। एक कॉमन सेंस यूज़ करो, कान किधर होते हैं? हमारे साइड में होते हैं। कान मतलब कौन से हो जाएंगे? टेम्पोरल लोब। तो कॉमन सेंस यूज़ कीजिए, टेम्पोरल लोब किधर होने चाहिए? बेटा एक बार बाहर जाके देखना। तो कान के अंदर ऑडिटरी लोब किधर होना चाहिए? ऑडिटरी कहाँ पे होना चाहिए? टेम्पोरल लोब के अंदर होना चाहिए। तो ये क्या प्रेजेंट है इसमें? This is temporal lobe. Oh, temporal lobe नहीं, auditory lobe. And auditory lobe किसके लिए होता है? कॉमन सेंस की बात है, साउंड के लिए। तो आप कान से जो सुनते हो ना, वो सारी सिग्नल यहाँ पे जाएंगे। आपकी जो आईज होती है, है ना, आई से क्या ओरिजिनेट होता है? ऑप्टिक नर्व ओरिजिनेट होती है। फाइनली ये ऑप्टिक नर्व जो है वो कहाँ पे जाएगी? पीछे ऑसिपिटल वाले लोब में। और ये वाली भी किधर जाएगी?
ऑसिपिटल वाले लोब में जाएगी, है ना। तो आपको नहीं लग रहा है कि मैंने बोला कि ये वाली ऑप्टिक लोब इधर जाएगी और ये वाली ऑप्टिक लोब किधर जाएगी, इधर जाएगी। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो ब्रेन का आपका लेफ्ट वाला जो पार्ट है वो आपकी बॉडी के राइट पार्ट को कंट्रोल करता है, है ना। और ब्रेन का जो राइट वाला जो पार्ट है वो आपकी बॉडी के लेफ्ट वाले पार्ट को कंट्रोल करता है, है ना। जैसे मान लो कि मैं लेफ्ट से लिखती हूँ तो इसका मतलब क्या हुआ, मेरा ब्रेन जो है वो ज़्यादा डेवलप कौन सा हुआ है, राइट ब्रेन जो है वो ज़्यादा डेवलप हुआ है, है ना। और ऐसा रेयर होता है, ज़्यादातर लोग जो होते हैं वो राइट होते हैं क्योंकि उनका राइट ब्रेन जो है वो ज़्यादा डेवलप होता है। ओ सॉरी, वो राइट ही होते हैं, मतलब उनका लेफ्ट वाला जो ब्रेन है वो ज़्यादा डेवलप होता है, ठीक है। तो अब एक चीज़ याद रखना कि अगर इधर वाली ऑप्टिक नर्व अगर इधर जाएगी और इधर वाली ऑप्टिक नर्व अगर इधर जाएगी तो आपको नहीं लग रहा है कि बीच में कहीं ना कहीं एक जगह ऐसा क्रॉस बनेगा? एग्जैक्टली, ये क्रॉस बनने की जगह कौन सी है? This is mid brain. तो ये ऑप्टिक जिसको बोलते हैं काइज्मा, है ना। तो या काइज्मा मतलब या क्रॉस बोल सकती हो या जंक्शन बोल सकती हो, जहाँ पे ऑप्टिक नर्व जहाँ पे एक दूसरे को क्रॉस करते हुए दिखाई देती है, तो वो जगह कौन सी होती है? This is mid brain. यहाँ तक किसी को परेशानी? ठीक है, चलो। तो ये आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, ये वाला जो पोर्शन होगा इसको बोलते हैं हम लोग क्या, कौन सा, विजुअल लोब। और विजुअल लोब किसके लिए होगा? ऑब्वियसली विजन के लिए होगा, है ना, देखने के लिए रेस्पॉन्सिबल होगा। और उसके अलावा आप बकबक करते हो, है ना, बकबक करने के लिए होता है ब्रोकाज एरिया। एंड ये ब्रोकाज एरिया एग्जैक्टली कहाँ प्रेजेंट होता है? ये प्रेजेंट होता है इस वाली जगह पे। तो बकबक के लिए कौन सा? This is Broca's area, Broca's area. तो लिख लेना कि।